हेलो दोस्तों, नमस्कार। Welcome to my YouTube channel LALIT RAJPUT MLM. स्वागत है आप सभी लोगों का। और जितने भी हमारे नए साथी इस यूट्यूब चैनल के ऊपर आए हैं तो यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को जरूर दबाएं और वीडियो पसंद आए तो कमेंट जरूर करें आप सभी दोस्त। तो आज हम बात करेंगे दोस्तों कि हम अपना Pay2cash के अंदर अपनी आईडी वॉलेट को किस तरीके से चेक करते हैं और कैसे हम उसको खोल के देख सकते हैं। तो चलिए हम सबसे पहले चलते हैं trustwallet के ऊपर। तो हमें trustwallet को ओपन करना है और सबसे पहले आपको क्या करना है दोस्तों, जिस भी वॉलेट को आप खोल के देखना चाहते हैं, जोन सी भी आईडी को खोल के देखना चाहते हैं, उसको आपको सिलेक्ट करना होगा। यहाँ पर आपको मैन वॉलेट पे जाना होगा, ये मैन वॉलेट टू लिखा हुआ है, इस पे आपको क्लिक करना होगा और जोन से भी वॉलेट की आईडी आपको खोल के देखना, उस वॉलेट को सिलेक्ट करना होगा। जैसे मैं दो नंबर वॉलेट को खोलता हूँ, तो ये सिलेक्ट करने के बाद उसके बाद आपको ब्राउज़र पे जाना है। ये सेटिंग के जस्ट बगल में आपको ब्राउज़र दिख रहा है, इस ब्राउज़र पे क्लिक करना है और यहाँ पर लिखना है डब्लू डब्लू, तीन बार डब्लू लिखना है, फिर डॉट लगाना है यहाँ पर और फिर लिखना है S T A K stake dot pay to cash dot I O, ये स्पेलिंग लिखना है और उसके बाद यहाँ पर सर्च करना है दोस्तों, ठीक है। थोड़ा सा वेट करेंगे हम। तो ये हमारा आईडी वॉलेट खुल गया दोस्तों। अब जैसे हमारा आईडी वॉलेट खुल जाता है उसके बाद हमें सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, इस पेज के ऊपर आने के बाद हमें सबसे पहले थ्री डॉट पे क्लिक करना है। थ्री डॉट पे क्लिक करके आपको जो ईवीएम चैन दिख रहा है इस पे क्लिक करना है और यहाँ पर बीएनबी स्मार्ट चेन करना है, क्योंकि हम बाइनेंस की ब्लॉक चेन यूज करते हैं तो हमें बीएनबी स्मार्ट चेन ही करना है। उसके बाद फिर हमें अपना जो वॉलेट है उसको कनेक्ट करना है, add pay to cash and MetaMask and trust wallet, इसको कनेक्ट करना है। यहाँ पर कनेक्ट कीजिए, ओके कीजिए। उसके बाद फिर हमें एक बार रिफ्रेश करना है इसको। कनेक्ट करने से पहले ये हरे कलर में जो आपको Pay2cash लिखा नज़र आ रहा है इस पर क्लिक करना है आपको। अब ये रिफ्रेश हो चुका है दोस्तों। ये तीन काम आपको करने हैं और तीन काम करते फिर उसके बाद नीचे जो आपको दिख रहा है कनेक्ट वॉलेट, इस पर कनेक्ट कीजिए, ठीक है। और कनेक्ट करने के बाद एक मिनट वेट करिए और फिर आपका दोस्तों यहाँ पर जो वॉलेट है वो खुल जाएगा। जैसे आप थोड़ा सा वेट करते हैं, ऊपर देखिए जो ब्लू लाइन चल रही है तो ये आपका प्रोसेसिंग हो रहा है, तो आपका यहाँ पर जो वॉलेट है वो खुल जाएगा दोस्तों, ठीक है। अब ये देखिए आपका जो वॉलेट है वो खुल चुका है। अब इस वॉलेट को आप चेक कर सकते हैं कि आपका जो आईडी स्टेकिंग कितने का लगा है। ये देखिए जैसे मेरा ये छोटा वॉलेट है, 500 से मैंने इसको स्टेकिंग पे लगा रखा है। और उसके बाद आप यहाँ पर सारी चीज़ें चेक कर सकते हैं, आपने डायरेक्ट कितने लगाए, आपको डेली स्टेकिंग की इनकम कितना आ रहा है, लेवल का कितना आ रहा है, तो सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हैं। उसके बाद आपको अपना टीम साइज चेक करना है तो आप थ्री लाइन पे क्लिक कीजिए यहाँ पर। और यहाँ पर जाने के बाद दोस्तों आप डैशबोर्ड से आप नीचे देख रहे हैं, आप प्रोफाइल में जाके अपना नाम, अपना एडिट प्रोफाइल कर सकते हैं, अपना मोबाइल नंबर चेंज कर सकते हैं, अपना जीमेल आईडी चेंज कर सकते हैं एडिट प्रोफाइल में जाके। फंड में जाके दोस्तों आपको किसी को फंड ट्रांसफ़र करना है या फिर आपको trustwallet से फंड फंड को ऐड करना है तो ऐड फंड कीजिए। आपको फंड हिस्ट्री चेक करनी है तो यहाँ पर हिस्ट्री पे क्लिक कीजिए। ट्रांसफ़र फंड करना है किसी को आपको P2C आईडी से भेजना तो आप ट्रांसफ़र फंड पे क्लिक कीजिए। ऐसे आप ट्रांसफ़र फंड पे जाएंगे, यहाँ पर आप अपना आईडी नेम डालेंगे, जो भी P2C का आपका आईडी है उसको आईडी डालेंगे और यहाँ पर आप अमाउंट डालेंगे और अमाउंट डालने के बाद ट्रांसफ़र पर क्लिक करेंगे और ओके करके आपका जो है वो P2C transfer हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप फंड हिस्ट्री आप चेक कर सकते हैं। उसके बाद स्टेकिंग आप चेक कर सकते हैं कि आपने कितने की आईडी लगा रखी है, उसको अपग्रेड करना है तो यहाँ से आप अपग्रेड कर सकते हैं। माई जेनोलॉजी में जाएंगे तो आप यहाँ देख सकते हैं कि आपने डायरेक्ट कितना लगाया है, अपने डायरेक्ट कितने हैं। आप अपनी जनरेशन देख सकते हैं, आपकी लेफ्ट में कितनी टीम है, राइट में कितनी टीम है, इसको चेक कर सकते हैं। उसके बाद आप ट्री में जाके देख सकते हैं कि आपके राइट में कितनी टीम हो चुकी है और लेफ्ट में कितनी टीम हो चुकी है। आप अपना टीम साइज चेक कर सकते हैं इस पर जाके, ये देखिए, तो आप अपना टीम वगैरह सब चीज़ यहाँ पर जाके आप चेक कर सकते हैं सर, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम फिर से क्लिक करेंगे और फिर हम यहाँ पर देखिए दोस्तों अपना पे आउट रिपोर्ट देख सकते हैं कि हमारा पे आउट कैसे है और पे आउट पे हमें हमने कितना पे आउट किया है या रेफरल बोनस कितना आया है हमारे को, मैचिंग बोनस कितना आया है या डेली रैंक बोनस हमारे को कितना आता है, डेली शेयर ग्रोथ का कितना आता है, सारी चीज़ आप यहाँ से चेक कर सकते हैं दोस्तों, ठीक है। उसके बाद विड्रॉल करना है आपको तो विड्रॉल पे जाइए और विड्रॉल पे क्लिक कीजिए। आप जैसे ही विड्रॉल पे क्लिक करेंगे तो थोड़ा प्रोसेसिंग खुलते ही और आपको जितना भी P2C का विड्रॉल लेना, मिनिमम 500 P2C का आप विड्रॉल ले सकते हैं। यहाँ पर आप डालेंगे जितना भी P2C का विड्रॉल लेना आपको, तो यहाँ पर जैसे 500 डालोगे आप तो उसके बाद सबमिट कीजिए, आपका विड्रॉल एक सेकंड के अंदर आपके वॉलेट में आपके पास चला जाएगा, ठीक है। उसके बाद रैंक बोनस आप चेक कर सकते हैं दोस्तों, कौन से रैंक पे हैं आप और कितना रैंक हुआ ये देख सकते हैं। डेली शेयर ग्रोथ में आप देख सकते हैं दोस्तों आपने कौन सा रैंक अचीव कर लिया, कौन से लेवल पर आप डेली ग्रोथ में। मैचिंग स्लैब बोनस दे सकते हो आप कि आपकी मैचिंग का कौन सा लेवल आपने अचीव कर लिया है, वो सारी चीज़ें आप यहाँ से देख सकते हो दोस्तों, ठीक है। तो इस तरीके से देखिए मैचिंग का जो हमारा अवार्ड है यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं कि आप मैचिंग स्लैब बोनस में कहाँ तक पहुँच गए। तो इस तरीके से दोस्तों आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं और ये सारी चीज़ें उसके बाद आप ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर देख सकते हैं दोस्तों। तो यहाँ पर जाके दोस्तों हमारा जो वीडियोज़ है, आप आशा करता हूँ कि आप लोगों को अब आईडी खोलने में और अपनी टीम साइज़ देखने में, विड्रॉल लेने में या फिर फंड ट्रांसफ़र करने में किसी प्रकार की भी कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और अपनी टीम में आप इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि जो नए लोग हैं जिनको आईडी खोलने में दिक्कत है तो वो इस आईडी के द्वारा, वीडियो के द्वारा अपनी आईडी वॉलेट को खोल के देख सकते हैं। तो thank you so much दोस्तों, और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you so much. जय Pay2cash.